एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब प्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगद गुरू संकराचार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब मुसल्मान को बेदर्ब तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्पी में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीफ का बताता है कि नहीं है इवादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्म्मद रसूल अल्लाह भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कल्मे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंत दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल्मे को ही पढ़कर के हिंडु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्भू किया लेकिन कुरान के मानने ओरें की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इसलाम पर मात्मा के दौरा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी ब्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धानत नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्स कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुन्या में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा, पुरान को पढ़ा शास्त्रों को, हिंदू धर्मगरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोध किया गया ये अंड़ा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाच बार अबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी इस बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवितरता के सिध्धानतों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आपसे बड़ा इनसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का ताथ पर इस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भो किया है कि ये एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो परेम मुझे मिलता है लोग पूछते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना परेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का क्या हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मिसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यो मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम बहुत भाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसल्मान एक बात बिलकुल मैं अस्पस्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदुओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए उनको मुसल्मानों से भेद नहीं चाहिए प्रेजी की भी मिल गई है और हम तो चाहिते हैं कुरान सरीफ सारी दुनिया में अगर इस गरंत को पहुँचाया जाए और पहुँचाना चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज का ध्यान दें आप के पडोस में किस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिश कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित्र गंथ को उसको उसकी भाषा में पहुँचाईए और नई समय सारी दुनिया में एक कुरान पहुँचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शांती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुनिया में ऐसे ही इतने परीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िए हम जानते हैं कभी-कभी शंकोच में कभी-कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे जरुरत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिर कटाने के जोद पड़ जाए तो इसलाम की रक्षा के लिए संकराचार आपका साथ देगा क्योंकि संकराचार जानते हैं इसलाम धोका नहीं है संकराचार जानते हैं इसलिए हमारा धर्म नहीं चूटेगा, हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा, अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं, तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है, आदमी का नहीं, हिंदू जो अपने हो कहते हैं, वो भी जान लें, कि वो परमात्मा के बनाए हैं, तो मुसल् राक्तर लकनार साथ देखिए मैं अपरचित था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूं कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्वाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब बड़ी स सबाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम किरपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जाए विजोतोगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपक सवाओं में आते रहेंगे ओम शांती ही शांती ही शांती